Hello students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. I am Gauri Jadun, economics educator. आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि भाई on the eve of independence agriculture sector का क्या हाल था, क्या हमने सारी चीज़ों को फेस किया, क्योंकि हमें पता है हमने दो चीज़ें पढ़ी थी कि हमारी इकोनॉमी कैसी थी, बहुत ज़्यादा प्रॉस्पेरस थी यानी वेल्दी थी, रिच थी। हम लोग सिर्फ कल्चर वाइज नहीं हर एक चीज़ में बहुत रिच थे और साथ ही में हमारी जो इकोनॉमी थी बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट थी on agriculture. So British rule के टाइम पे हमारे agricultural sector पे क्या क्या चीज़ें हुई उसको हम स्टडी करने वाले हैं। लेकिन बिफोर that students आपको बताना चाहती हूँ कि Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो प्रोवाइड करता है free and quality education. If I talk about cbse हम कवर करते हैं क्लासेस किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक, and we also have a Hindi medium channel जहाँ पे हम कवर करते हैं क्लासेस 6 से लेकर class 12। cbse के अलावा जो डिफरेंट स्टेट बोर्ड्स को हम फॉलो करते हैं वो है MP board, UP board, Delhi board, Bihar board and Rajasthan board. तो ये सारी बोर्ड्स की भी क्लासेस आपको यहाँ पे मिल जाती हैं, वो भी एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। तो आपको बिल्कुल बने रहना है हमारे चैनल पे और जल्दी से करना है इसको like, share and subscribe. Students as you all know कि ये वाले जो हमारा पूरा चैप्टर है ना, चाहे वो एग्रीकल्चर के बारे में हम पढ़ रहे हैं, इंडस्ट्री के बारे में भी हम पढ़ने वाले हैं। हमने इससे पहले पढ़ा था कि हमारा लो डेवलपमेंट होना क्यों शुरू हो गया था, ये भी चीज़ हमने पढ़ी थी कि कैसे नेशनल इनकम का पहली बार एस्टिमेशन हुआ था। तो बहुत सारी चीज़ें हमने पढ़ी। ये हमें देखना है कि ये एक तरीके से पूरा सोशल स्टडीज है, प्योर हिस्ट्री, प्योर सारी चीजें इसमें आ रही है, लेकिन इसमें बहुत ज्यादा इकोनॉमिक टर्म्स हमारे पास नहीं आने वाले हैं कि हम यहाँ पे बेसिकली हम ये नहीं जानना चाह रहे कि क्या हुआ कैसे हुआ, वो तो हमें पता है, हर साल हमें पता भी चलता है दो दो बार, है ना। सो ये सारी चीजें हमें पता है कि what happened, what was our struggle, everything. हम यहाँ पे ये सारी चीजों को क्यों पढ़ रहे हैं, हम लोग Economics के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं। So that is why 12th standard में आपको Economics के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जाएगा, आपसे पूरी कहानी नहीं पूछी जा रही, कौन लड़ा, कब लड़ा, क्या हुआ, क्या हुआ, बैटल ऑफ प्लासी वगैरह कुछ नहीं आने वाला है। So remember this subject is very scoring. Of course macro economics हमारे पास है ही, वो भी हमें याद करना है और साथ में ये वाले को भी याद करना है हमें पूरे चैप्टर्स को। तो किसी भी चीज को आपको बिल्कुल भी लाइटली नहीं लेना है और अच्छे से अपनी पढ़ाई करनी है। क्लियर? तो स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। आज हम देखने वाले हैं what is the meaning of agriculture sector. So हमने जब चैप्टर आपने स्टार्ट ही कराया था, जो हमारा पहला टॉपिक था कि डेवलपमेंट कॉलोनियल रूल में हमारा क्या हुआ, हमने देखा था हमारी दो तरीके से हमारी इकोनॉमी थी। एक तो मेरी इकोनॉमी बहुत ज़्यादा सेल्फ रिलायंट थी, जो हम आज का हमारा गोल ही है कि भाई भारत को आत्मनिर्भर बनना है, हम ऑलरेडी थे। ऑफकोर्स सिचुएशन बदली, अभी तक हम डेवलपिंग नेशंस में ही काउंट हो रहे हैं, लेकिन हम लोग पहले बहुत ज़्यादा सेल्फ रिलायंट थे। हमारी जो इकोनॉमी थी बहुत ज़्यादा वेल्थी थी, प्रॉस्पेरस थी, जैसे कि हम बोलते हैं ना have a very prosperous Diwali, वही वाला आप समझो। तो अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, और सेकंड पॉइंट क्या था कि जो हमारी जो इकोनॉमी थी वो बहुत ज़्यादा एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी थी। तो कहीं ना कहीं अगर agricultural sector पे इम्पैक्ट आएगा तो मेरी पूरी इकोनॉमी पे इम्पैक्ट आ रहा है, because अगर मैं बोल रही हूँ 50% से ज़्यादा लोग, आधे से ज़्यादा लोग एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट है, तो जो भी agricultural sector में हो रहा है वो पूरी इकोनॉमी को इम्पैक्ट करेगा कि नहीं? जल्दी से मुझे हाँ या ना में बताइए, करेगा कि नहीं करेगा?
तो ऑफकोर्स हमें ये पता है कि अगर हमारा agricultural sector में कुछ चीजें होंगी तो पूरे हमारी इकोनॉमी को इफेक्ट करेगा। क्या चीजें हुई उसको हम लोग स्टडी कर लेते हैं। तो सबसे पहले during the pre British period the condition of Indian agriculture was not at all satisfactory. India's economy under the British colonial rule was overwhelming rural and agriculture in character. Nearly 85% of the country's population lived mostly in villages and uh, हम लोग बोल सकते हैं livelihood directly और indirectly from agriculture. So हमसे यहाँ पे 50% की बात नहीं कर रहे, we are talking about nearly 85%, right? 85% लोग क्या थे भाई, एक तरीके से पूरा डायरेक्टली या इनडायरेक्टली डिपेंडेंट किस पे थे, एग्रीकल्चर पे। Even with this large population जो एंगेज्ड एग्रीकल्चर में, the country was not self sufficient in food and raw materials for industry. जब हम बोल रहे हैं कि भाई 85% लोग इसमें काम कर रहे हैं तो फिर तो काम तो बहुत बढ़िया होना चाहिए, लाइवलीहुड बहुत अच्छा होना चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था। What happened, बल्कि हम लोग बिल्कुल भी सेल्फ सफिशिएंट ही नहीं थे फूड में। इतना भैया एग्रीकल्चर में काम करने के बाद भी हम ये बोल रहे हैं कि लोगों के पास फूड नहीं है खाने के लिए। It shows that कि जो agricultural sector में हम कर भी रहे हैं वो कुछ भी इतना अच्छा नहीं कर रहे हैं जिससे हमारा डेवलपमेंट हो रहा हो। So that is why what happened, even though 85% of the population was involved in agriculture directly और इनडायरेक्टली, कुछ भी डेवलपमेंट इतना खास हमें देखने को नहीं मिला है। क्या हो गया, ना रॉ मटेरियल्स मिल रहे हैं इंडस्ट्री को और ना ही हमारे पास सफिशिएंट फूड है खुद के लिए भी, सेल्फ सफिशिएंट फूड भी हमारे लिए। हम इतना सारा प्रोडक्शन कर रहे हैं फिर भी हमें ही नहीं मिल रहा है खाना। सो इट शोज दैट कि कंडीशन कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा खराब है, राइट? स्क्रीनशॉट लेंगे सभी इसका जल्दी से, so that we can move on. Done, okay. Now the main reasons for stagnation का एक हमारे पास होता है कि हम लोग बहुत ज्यादा डेवलप कर रहे हो तो बहुत जल्दी से किसी चीज का डेवलपमेंट हो रहा है। स्टैग्नेशन का मतलब हो रहा है बहुत ज्यादा slow, very slow rate of development, कछुए की चाल से भी स्लो रेट ऑफ डेवलपमेंट हमारा हो रहा था, बहुत ज्यादा स्टैग्नेंट हो गया। हमारे बोलते हैं ना हमारी लाइफ बहुत ज्यादा स्टैग्नेंट हो गई, भाई कुछ हो ही नहीं रहा, कुछ एक्साइटिंग ही नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा, बस वही रूटीन हम फॉलो कर रहे हैं। हम ऐसे बोलते हैं ना लाइफ में। सिमिलरली इकोनॉमी भी कई बार क्या हो जाती है, स्टैग्नेंट हो जाती है, तो उसी को हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं। So the stagnation in the agriculture sector was caused due to the following reason. Stagnation क्यों आ गया, क्यों 85% लोग इन्वॉल्व हैं एग्रीकल्चर में, उसके बाद भी डेवलपमेंट उतना अच्छा नहीं हो रहा, तो उसके रीजंस को सबको बहुत ध्यान से पढ़ना है। ये सारे आप चीजें ऑलरेडी पढ़ चुके हो क्लास 8 में, सोशल स्टडीज में पढ़ चुके हो, ठीक है। एक रिवीजन हो जाएगा, जिनने भी सोशल स्टडीज अच्छे से पढ़ा है ना अपने बचपन में, उनको याद हो जाएगा। और मुझे पता है कि, अ, ऐसे दो टाइप के मैंने मेनली स्टूडेंट्स देखे हैं।
या जिनको पूरा साइंस बैकग्राउंड बहुत अच्छा लगता है या जिनको सोशल स्टडीज बहुत अच्छा लगता है। तो I feel कि जिनको सोशल स्टडीज ज़्यादा अच्छा लगता है यूजली वो कॉमर्स सब्जेक्ट को ज़्यादा चूज करते हैं, ह्यूमैनिटीज़ को ज़्यादा चूज करते हैं। लेकिन हो सकता है आप में से किसी को सोशल स्टडीज बिल्कुल ही पसंद ना हो, लेकिन you still have to study it, right. जैसे कि हम बोलते हैं ना मैथ्स नहीं पसंद, लेकिन फिर भी स्टैटिस्टिक्स आ ही जाता है। सो कॉमर्स ऐसा सब्जेक्ट है आप जिससे भी बचना चाह रहे हो ना, कहीं ना कहीं वापस आ ही जाता है आपके पास, right. So coming back to where we were, सबसे पहले हम लोग देखने वाले हैं कि स्टैग्नेशन हुआ क्यों, क्यों इतना स्लो रेट ऑफ डेवलपमेंट हो रहा था एग्रीकल्चर सेक्टर में। पहला हमारे पास क्या है, लैंड सेटलमेंट सेटलमेंट सिस्टम। तो बेसिकली हमने देखा होगा, आपने तीन चार चीजें पढ़ी होंगी, एक परमानेंट सेटलमेंट पढ़ा होगा, एक महलवाड़ी सिस्टम पढ़ा होगा। तो ये हमने कुछ सिस्टम्स पढ़े, जमींदारी सिस्टम पढ़ा है। ये सारे सिस्टम किससे रिगार्डिंग थी, लैंड रेवेन्यू के रिगार्डिंग। ब्रिटिशर्स का क्या रोल था हमने देखा होगा, पहले वाले उसमें मैंने आपको पढ़ाया था कि ब्रिटिशर्स ने हमारी इकोनॉमी को कैसे बनाया था, फीडर इकोनॉमी। एक तरीके से हम लोग क्या करते थे, फीड कर रहे हैं, किसको फीड कर रहे हैं भाई, ब्रिटिशर्स को। हमारे पास जो भी अच्छी चीजें हैं वो उसको ले जाते थे as raw materials, finish goods लेके आते थे और इंडिया में सप्लाई करना शुरू करते थे। तो मतलब क्या है, हमसे ही सामान लेके गए, बना के हमें ही बेच रहे हैं वो सामान। तो इससे क्या मतलब समझ आता है कि हमारा बहुत ज्यादा एक्सप्लॉइटेशन हुआ। तो यहाँ पे क्या होता था, they used to force Indians कि आपको यही बनाना पड़ेगा। रिमेंबर द इंडिगो प्लांटेशन जो हमने पढ़ा है क्लास एट्थ में, उसमें क्या बोलते थे, फोर्स किया जाता था कि नहीं आप इंडिगो बनाओ, इंडिगो की जरूरत है। मतलब जो डिमांड वो रखते थे वो ही बनाना पड़ता था, और अगर हम वो नहीं करते थे तो हमें बहुत ज्यादा एक्सप्लॉइटेशन और बहुत ज्यादा हार्श बिहेवियर का फॉलो मतलब एक तरीके से हमें सहना पड़ता था। तो हमें क्या पता था कि ब्रिटिशर्स जो बोल रहे हैं वो करना तो पड़ेगा ही eventually. So that is why farmers जो थे भाई एग्री कर जाते थे। तो लैंड सेटलमेंट सिस्टम की अगर हम बात करते हैं, the most important reason for stagnation in agriculture sector was introduction of zamindari system. अब इंडिगो तो मैं खा नहीं सकती, हम क्यों बोल रहे हैं कि भाई जो फूड है हमारा सफिशिएंट नहीं हो रहा, हम लोग 85% लोग एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व है लेकिन फिर भी खाना नहीं है। क्यों नहीं है? इंडिगो नहीं खा सकते ना हम। जो सामान बनवा रहे हैं, जो बोल रहे हैं कि नहीं ये वाला सामान उगाओ ये करो, वो एक्चुअली हम खाते ही नहीं है। So that is why the most important reason for stagnation in agriculture sector was the introduction of zamindari system led by the colonial government. Very important. Under this system, profit acquiring out of agriculture sector went to the zamindars in a form of lagan. किस किसने लगान मूवी देखी है? दो दुनी लगान देना पड़ेगा, ऐसे ही कुछ था ना। तो उन्होंने फिर फाइट करी थी है ना बिटवीन द ब्रिटिशर्स, और उन्होंने वो क्रिकेट मैच जीता, तो उन्होंने बोला कि हम लगान नहीं देंगे। सो लगान क्या होता है, तो एक तरीके से टैक्स। तो भाई जितना अगर सपोज मैंने इतनी मुश्किल से मेहनत करके कोई चीज बनाई है, आपने वो चीज को उगाया, सब किया, फिर जो आपके पास पैसा आया वो पूरा टैक्स में चला जाएगा तो कैसे लगेगा? आप डेवलप्ड ही नहीं हो पाओगे। बिकॉज एक तरीके से पैसा जो हमारे पास आता है उसमें से हम कुछ खर्च, इनकम क्या होता है, इनकम होता है मेरे पास कंजम्पशन प्लस मेरे पास सेविंग्स।
ये हमें पता है। तो इनकम जो मेरे पास आ रही है उसमें से कुछ मैं कंजम्पशन करूंगी और कुछ को मैं सेव करूंगी, उसी को बाद में जाके मैं इन्वेस्ट में कर पाऊंगी। अगर कुछ इन्वेस्टमेंट ही नहीं होगा तो कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट भी नहीं हो रहा, तो कुछ भी डेवलपमेंट नहीं होगा। क्यों? बिकॉज जितना भी पैसा आ रहा है, कंजम्पशन तो छोड़ो, सीधे इनकम किसके पास जा रही है, टैक्स के रूप में किसके पास जा रही है, लगान के रूप में किसके रूप में जा रही है, जमींदार के पास। जमींदार कौन से थे? यूजली थोड़े वो हम बोल सकते थे जो ब्रिटिशर्स के साथ रहते थे, उनसे मिले हुए रहते थे, उनके पास ज़्यादा लैंड वगैरह रहता था, थोड़ा दबदबा ज़्यादा रहता था, तो ब्रिटिशर्स उनके थ्रू सारी चीज़ें करवाते थे। हमने क्या बोला, डिवाइड एंड रूल, खुद कुछ नहीं करना, दूसरों से ही करवाया है, इंडियंस को इंडियंस से ही हरवाया है, एक तरीके से आप ये मान के चलो, इस तरीके से ब्रेन वॉश किया गया था, right. So this was the first reason. इसका स्क्रीनशॉट लेंगे सभी, लगान देना ही पड़ेगा, राइट। आप दोगे लगान? आप देते हैं क्या? हम अभी लगान देते हैं क्या? हम देते हैं भाई, देते हैं हम लगान, टैक्स के रूप में दे ही रहे हैं, right. So that is why the main interest of the zamindar was only to collect lagan regardless of the economic conditions of the cultivator. भले ही भाई सामने वाला बिल्कुल उसमें अपनी फैमिली को वो अच्छे से खाना प्रोवाइड नहीं कर पा रहा, बहुत सारी दिक्कतें चल रही है, कुछ फर्क नहीं पड़ता था, they were so harsh so rude कि आपको देना तो पड़ेगा ही भाई, लगान देना पड़ेगा। इट डजंट मैटर आपके घर में कोई मर भी रहा है, लेकिन आपको देना ही पड़ेगा। ऐसी कंडीशंस थी, because regardless of the economic conditions of the cultivator, भाई कि भाई उसके पास खुद घर में कुछ खाने के लिए नहीं है, खुद उसके पास कुछ कंडीशन नहीं है ढंग से, फिर भी आपको जमींदार को लगान देना ही पड़ेगा। तो उनका मेन मोटिव कहीं से भी नहीं था कि हम agricultural sector को बूस्ट करें। अगर आप टैक्स ले रहे हो, जैसे कि हम गुस्सा करते हैं ना कई बार गवर्नमेंट पे कि इतना टैक्स हम दे रहे हैं, ऐसी रोड बना रखी है, ऐसी लाइटिंग दे रखी है, हम क्यों गुस्सा करते हैं? बिकॉज अगर मैं टैक्स दे रही हूँ तो ये मेरा हक बनता है कि अगर मैं आपको पैसे दे रही हूँ, अपने सेविंग्स में से पैसे दे रही हूँ, तो मुझे उसके लिए फैसिलिटीज मिलनी चाहिए। हम ये डिमांड करते हैं आज के ज़माने में। सिमिलरली ये भी क्या बोल रहे हैं कि अगर मैं कोई पैसा जमा कर रही हूँ, आप मेरे से लगान ले रहे हो, तो भाई हमारे लिए भी तो कुछ करो। लेकिन ऐसा तो कुछ होता ही नहीं था। क्या होता था कि भाई वो सामान अपना जेब में रखते थे और चले जाते थे, लगान कलेक्ट करना है बस। So what used to do कि जमींदार क्या करते थे, उनका मेन फोकस क्या था, ओनली टू कलेक्ट लगान। सिर्फ लगान को कलेक्ट करना है और जाना है, टाटा बाय बाय, अपना करो, फिर से चलो करो, फिर हम आएंगे अगले महीने फिर से लेने लगान। तो उनका सिर्फ यही था और कुछ उन्होंने ऐसा कुछ ऐसा किया नहीं कि एग्रीकल्चर में डेवलपमेंट हो। इससे क्या होता था भाई, जो कल्टीवेटर की ऑलरेडी इकोनॉमिक कंडीशंस खराब है वो और ज़्यादा खराब हो जाती थी। So we can say that the dates for depositing specific sums of lagan to British government were also fixed, failing which the zamindars were lost their rights. तो जमींदार के ऊपर ही बड़ा प्रेशर था, है ना। एक तो मेरे पास कल्टीवेटर्स थे, ठीक है, फिर क्या थे मेरे पास जमींदार्स, और फिर क्या थे ब्रिटिशर्स।
तो क्या होता था कि अगर कल्टीवेटर्स पैसे नहीं देंगे तो जमींदार भी तो पैसे नहीं दे पाएगा ब्रिटिशर्स को। तो ब्रिटिशर्स जमींदार को टॉर्चर करते थे कि हम भैया तुमसे जमींदार वाला पूरा जो राइट से छीन लेंगे तो तुम भी कल्टीवेटर ही बन जाओगे। तो वो डरते थे कि नहीं, तो फिर क्या करते थे जमींदार भी हर तरीके का टॉर्चर जो भी वो कर सकते थे वो पैसे निकलवाने में कोशिश करते थे कल्टीवेटर्स से। तो क्या होता था, ये प्रेशर जमींदार पे बिल्ड कर रहा है, जमींदार वो प्रेशर किस पे बिल्ड कर रहा है, कल्टीवेटर पे। तो इस तरीके का पूरा टॉक्सिक एनवायरनमेंट बन गया, right. So that is why हम ये बोल सकते हैं द डेट्स फॉर और जो डेट्स जो थी कि इस समय पे आपका लगान आ ही जाना चाहिए वो बिल्कुल फिक्स था। अगर ये नहीं होता था तो जो जमींदार के जो राइट्स थे वो चले जाते थे। And the zamindars and the colonial government did nothing to improve the condition of agriculture. उनका सिर्फ एक काम था, लगान, लगान वसूलो बस, बाकी सब उससे हमें कुछ फर्क नहीं पड़ता। एक वो रीजन बहुत ही बड़ा था कि हमारा agricultural sector बिल्कुल भी पनप ही नहीं पाया, डेवलप नहीं कर पाया और बहुत ज्यादा स्टैग्नेंट हमारी ग्रोथ हो गई थी। इसका स्क्रीनशॉट लेंगे सभी जल्दी से। डन स्टूडेंट्स, आगे बढ़े। चलो, अगर आपको Video अच्छा लग रहा है, मेरा समझाने का तरीका आपको अच्छा लग रहा है, आपको सारी सिचुएशन जो है समझ आ रही है, तो आपको जल्दी से करना है लाइक और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है how you are liking the session. मुझे फीडबैक की तो जरूरत है, तभी तो मुझे पता चलेगा ना कि हमें और क्या-क्या चीजें इंक्लूड करनी चाहिए आपके लिए, राइट। ओके, ना सेकेंड क्या था हमारे पास, कमर्शियलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर। तो अगर हम बात करते हैं इनिशियली एग्रीकल्चर की, हम बात करें इंडिया में आज भी एग्रीकल्चर बहुत ज्यादा क्यों होता है, हम उसको बोलते हैं सबसिस्टेंस फार्मिंग। इसका मतलब क्या होता है कि पहले हम चाहते हैं कि जो भी हम एग्रीकल्चर कर रहे हैं उससे पहले हम अपना सारा चीजें कर लें, भाई अपना पेट हम लोग पहले पाल लें, फिर दूसरों का सोचेंगे। अब कमर्शियलाइजेशन में क्या होता है, जब आप बेसिकली प्रॉफिट के लिए कोई चीज कर रहे हो, बाइंग के लिए वो चीजें कर रहे हो आप, है ना। So commercialisation of agriculture means production for crops for sale in the market rather than for self consumption. आप खुद के लिए एग्रीकल्चर नहीं कर रहे हो, आप इसलिए कर रहे हो ताकि आप उसको मार्केट में सेल कर पाओ। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कमर्शियलाइजेशन, राइट। जैसे हम बोलते हैं ना कमर्शियल प्रॉपर्टी है, इसका मतलब क्या होता है कि हाँ, buying and selling of property is going on. So during the British rule, farmers were given higher price for producing cash crops like cotton, jute वगैरह, क्योंकि ये सारे रॉ मटेरियल्स हैं। और रॉ मटेरियल्स किसके लिए, इंडिया के लिए क्या? नहीं, आपके लिए नहीं है ये। ये किसके लिए? ब्रिटिशर्स अपनी जेब में लेके जाएंगे इसको वापस ब्रिटेन, वहां पे सामान बना के लेके आएंगे और आप ही को बेचेंगे कि नहीं, फोर्स करेंगे इसी को खरीदो। तो बेसिकली क्या हो रहा है कि वो फोर्स करते थे कि आप कैश क्रॉप्स बनाओ, बिकॉज ये जल्दी बनते हैं, जल्दी सारी चीजें होंगी, फिर से आप कुछ नया डेवलपमेंट कर दोगे। तो कॉटन हो गया, जूट हो गया, ये सारे कैश क्रॉप्स में उन्होंने इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया। So however, this does not improve the economic condition of the farmers because instead of producing food crops, they were producing cash crops, which were to be ultimately used by the British industries. ये खुद के लिए सामान तो बना नहीं रहे, और जो हम बना भी रहे हैं पैसे आप हमें दे नहीं रहे, तो पैसे नहीं आ रहे, पैसे नहीं आएंगे तो खाना नहीं आएगा। और बल्कि जो हम सेल्फ कंजम्पशन से थोड़ा बहुत हम लोग गेहूं वगैरह बचा लेते थे वो भी अब नहीं बच रहा, बिकॉज हम बना क्या रहे हैं, जूट और कॉटन।
तो भाई दोनों तरफ से हमारे पास एक तरीके से मार है। कैसे? ना हमारे पास पैसा बच रहा है और ना मेरे पास कुछ सेल्फ कंजम्पशन के लिए मैंने कुछ उगाया है, क्योंकि मैं किसके लिए काम कर रही थी, मैंने जितना भी काम किया है वो एक तरीके से कमर्शलाइजेशन के लिए किया है कि भाई ये सामान को मैं बेचूँगी, जो मेरे पास पैसा आएगा उसको कौन ले लेता है, ब्रिटिशर्स ले लेते हैं, जमींदार ले लेते हैं, उसको लगान के रूप में। थोड़ा बहुत जो बचता है उसी से थोड़ा बहुत गुजारा चल पाता है। तो जो इकोनॉमिक कंडीशंस थी एक फार्मर की वो कभी सुधर ही नहीं पाई, राइट। आज भी हम देखते हैं सिचुएशन हमारे फार्मर्स की, ऑफकोर्स कुछ फार्मर्स बहुत ज़्यादा रिच हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉस्परस है, लेकिन काफ़ी सारे फार्मर्स इसी डेब्ट ट्रैप में फंसे रहते हैं, right. Okay, so thus Britishers rule promote shifting of crops from food crops to cash crops, यानी खाने के लिए भी हमारे पास कुछ नहीं है, पैसे भी हमारे पास बच नहीं रहे। तो ये कैश क्रॉप्स आपको याद रखना है, ठीक है, कि हम लोग फूड क्रॉप से कहाँ पहुँच गए थे, कैश क्रॉप्स के पास, ठीक है। किसने किया था ये? ब्रिटिश ने। क्यों किया था? कमर्शियलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर का। So who did it? Britishers. Clear? Screenshot लेंगे जल्दी से, quickly. Done students? Okay. Low level of productivity, low levels of technology, lack of irrigation facilities and uses of fertilizers resulted in low level of productivity. इसका मतलब क्या होता है कि हमारे पास ना टेक्नोलॉजी थी, ना ज़्यादा इरिगेशन की फैसिलिटीज थी, और फर्टिलाइजर्स वगैरह भी हम बहुत कम यूटिलाइज कर पाते थे। तो क्या होता था कि जो प्रोडक्शन हो भी रहा है वो इतना अच्छा नहीं हो रहा था। एक तो वैसे ही कम हो रहा है, वैसे ही हम लोग क्या प्रोड्यूस कर रहे हैं, कैश क्रॉप्स को, और वो भी ढंग के नहीं हो रहे। तो मतलब एक दिक्कत के बाद एक दिक्कत के बाद दूसरी दिक्कत आती चली जा रही है। मतलब एक तरीके से जेठालाल की जिंदगी हो गई है, एक के बाद एक दिक्कत। हमारी लाइफ की बोल सकते हैं ना, बोलते हैं ना यार एक प्रॉब्लम खत्म होती नहीं कि दूसरी वेट कर रही होती है गेट पे। तो ऐसी सिचुएशन अभी हम वैसी हंस के और समझ के बातें कर रहे हैं, लेकिन अगर हम थोड़ा भी अंदाजा लगाते हैं कि उस सिचुएशन में किस तरीके से सरवाइव करना कितना मुश्किल होता होगा। वी आर वेरी लकी कि हम उस जोन में भैया बॉर्न नहीं हुए, या रीबॉर्न अगर हम हुए तो ऐसे हो गए। हो सकता है कि हम, हमें क्या पता कि भाई हम लिटरली वहाँ पे हों उस टाइम पे, फिर वी डाइड एंड अगेन ये हमारा रीबर्थ है, है ना। एज वी ऑल नो कि हम लोग कितनी बार जन्म लेते हैं, तो हो सकता है कि ये भी हो, लेकिन we are lucky, we are in free India, independent India. आप देखिए, because the conditions of a farmer, कि अभी हम ये सारी चीजें पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, इसको क्रिएटिव तरीके से पढ़ाने के लिए, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से पढ़ाने के लिए मैं आपको एग्जांपल्स वगैरह यूज कर रही हूँ। लेकिन अगर हम उस सिचुएशन का सोचें उस टाइम का, it must be so difficult, right.
कि भाई ये सारी चीजें आप देखो कि पहले तो जितना पैसा आ रहा है वो जमींदार ले रहा है, फिर जमींदार हमें फो-, फोर्स कर रहे हैं ब्रिटिशर्स कि नहीं आप अपने सेल्फ कंजम्पशन के लिए गुड्स नहीं बना सकते, आपको बनाने रहेंगे दूसरे कमर्शलाइजेशन के लिए गुड्स। आपने सोचा कि ठीक है यार ब्रिटिशर्स इतना फोर्स कर रहे हैं, आपने कमर्शलाइजेशन के लिए सारी चीज़ें करी और उसके बाद भी आपका प्रोडक्शन अच्छा नहीं हुआ, लेकिन लगान तो आपको देना पड़ेगा। आपका एक तरीके से सेल्फ कंजम्पशन भी गया, आपने जो प्रोड्यूस किया वो भी गया, ऊपर से जो थोड़ा बहुत पैसा था वो भी छीन के आपका लगान में चला जाएगा। नो डेवलपमेंट, इकोनॉमिक कंडीशंस बिल्कुल जीरो। सो ये सिचुएशन थी, ठीक है। सो व्हाट हैपेंड स्टूडेंट्स, अगर हम बात करते हैं लो लेवल ऑफ प्रोडक्टिविटी क्यों थी, इरिगेशन फैसिलिटीज नहीं थी, टेक्नोलॉजी नहीं थी और पेस्टिसाइड्स और फर्टिलाइजर्स का भी यूज अच्छे से नहीं था, इसलिए क्या हो रहा था, जो हमारे पास प्रोडक्टिविटी आ भी रही है वो इतनी अच्छी नहीं आ रही थी। So the cultivator had neither the means nor any incentive to invest in agriculture. The zamindar had no roots in the village, while the British rule spent little on agriculture, technical, technology, अगर हम बात करें technical और mass education. All this made it difficult to introduce modern technology, which caused a low level of productivity. Perpetual का मतलब कि बार-बार सेम चीज अगर हम बोलें कि low level of productivity generate करने लगी। सो बेसिकली प्रोडक्टिविटी का यहाँ से क्या मतलब है कि भाई कितना ज्यादा हमारा प्रोडक्शन हो रहा है। तो ना लोगों के पास इतनी एजुकेशन वगैरह थी कि अगर उनके पास कोई नई टेक्नोलॉजी आए तो उसको वो समझ पाए। तो ये बहुत सारी दिक्कतें हमारे पास आ गई थी which led to the low level of productivity of agriculture. Screenshot लेंगे इसका सभी जल्दी से, quickly. Everyone take a quick screenshot of this one students, right? So you need to understand कि कैसे सिचुएशंस हमारी बदल गई थी। Okay, scarcity of investment. So as we all know, economics हम क्यों पढ़ते हैं? Because of this one particular word that is scarcity. इसका मतलब होता है किसी चीज का कमी होना, रिसोर्सेज का कमी होना। तो क्या होता था, अगर हम बात कर रहे हैं, हमने ये बोला कि जमींदार जो लगान वगैरह ले भी रहे हैं, कुछ इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे हो, है ना, कुछ इन्वेस्ट नहीं कर रहे agricultural sector में कि उसको बूस्ट मिले, उसमें कुछ इंप्रूवमेंट हो, बल्कि ऐसी सिचुएशन हो रही है कि भाई और ज्यादा हमारा agricultural sector डाउनफॉल की तरफ जा रहा है। So what happened, India's agriculture was facing scarcity of investment in tracing, flood control and drainage. Although some farmers changed their cropping pattern from food crops to commercial crops, a large section of the tenants and small farmers share croppers neither had resources and technology nor had investment या incentive to invest in agriculture. Share cropping is a form of agriculture in which a landowner allows a tenant to use the land in return for a share of the crops produced on the production of land. So share cropping मतलब बेसिकली जो भी आप क्रॉप्स बना रहे हो उसमें आप शेयरिंग करते हो कि गवर्नमेंट जो ब्रिटिशर्स नहीं बोलूंगी, जो भी ओनर रहता है वो बोलता है कि ठीक है आप इतनी सी जगह पे खेतीबाड़ी कर सकते हो, लेकिन आपको इतना पर्टिकुलर जो सेक्शन है आपको क्रॉप्स मुझे देने पड़ेंगे जो भी आप प्रोड्यूस कर रहे हो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, शेयर क्रॉपिंग। सो बिकॉज इतनी सारी चीजें हो रही थी, कोई भी इन्वेस्टमेंट ही नहीं था agricultural sector में, उसकी वजह से काफी हमें डाउनफॉल देखने को मिला। स्क्रीनशॉट लेंगे इसका जल्दी से।
Clear? Okay, now one more thing, एक और चीज यहाँ पे हमें देखने को मिली थी, the adverse effects of partition. So what is the meaning of adverse effects of partition? अगर हम बात करें partition, what is the meaning of partition? Meaning क्या बोले, वी हैव सीन कि हम बात कर सकते हैं पार्टीशन हमारा हुआ है ना, आफ्टर इंडिपेंडेंस पाकिस्तान अलग हुआ, इंडिया अलग हुआ, सो पार्टीशन हुआ। So India's agriculture production received a further setback due to the country's partition at the time of independence. A sizable portion of the undivided country's highly irrigated and fertile land went to the Pakistan. Punjab, Punjab को क्या बोलते हैं? पांच रिवर्स का स्टेट, दैट इज पंजाब। क्या हुआ कि वो जो पूरा पोर्शन जो सबसे ज्यादा हम लोग बोल सकते हैं इरिगेशन था, जहाँ से रिवर्स वगैरह बहुत ज्यादा था, वो पूरा पोर्शन किसके पास चला गया? पाकिस्तान के पास, और हमारे पास बहुत कम पोर्शन बना। तो हमारे पास एग्रीकल्चर के रिगार्डिंग इरिगेशन के लिए पानी कहाँ से लेके आए, बड़ी दिक्कतें हो गई। So what happened, almost the whole of the jute production area became East Pakistan, वो बांग्लादेश की तरफ चला गया, जो आप बांग्लादेश है। तो मतलब हम लोग वहां से भी गए और यहाँ से भी चले गए। तो जो मेजर पोर्शन हमारे पास जो फर्टाइल लैंड था वो कहीं ना कहीं बांग्लादेश और हमारे पास कहाँ चला गया, पाकिस्तान में। So India's jute goods industry which had enjoyed a world monopoly so far suffered heavily for the lack of raw material. तो पहले हम लोग मोनोपोली में थे बिकॉज एक कंट्री था और सबसे ज्यादा प्रोडक्शन यहाँ पे हो रहा है। अब उसी कंट्री के दो भाग हो गए तो मोनोपोली भी तो गई ना, तो ये भी हमें फेस करना पड़ा, राइट। तो ये हमें एक इम्पैक्ट देखना पड़ा कि एक तो हमारा जो फर्टाइल लैंड है वो भी चला गया, मोनोपोली भी चली गई, राइट। ठीक है, स्क्रीनशॉट ऑफ दिस वन जल्दी। सो स्टूडेंट्स, ये थे हमारे कुछ इम्पैक्ट्स जो हमने अभी पढ़े हैं आपके agricultural sector के रिगार्डिंग। आने वाले उसमें हम लोग और भी डिफरेंट सेक्टर्स को पढ़ने वाले हैं। इसके आपको बहुत अच्छे से नोट्स बनाने, पॉइंट वाइज आपको लिखना है। मैं आपको टाइम देती हूँ स्क्रीनशॉट लेने के लिए, तो भी आप बना सकते हो, otherwise we also provide notes and e books, उसकी जो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। टोटली डिपेंड्स अपॉन यू कि आप किस तरीके से अपने स्टडीज़ को कंसिडर करना चाह रहे हो और कैसे कंटिन्यू करना चाह रहे हो। लेकिन आपको पढ़ना जरूर है, अच्छे से पढ़ना है। बहुत इंटरेस्टिंगली पूरा indian economy को हम पढ़ने वाले हैं, तो बहुत अच्छे से आपको रोज आना है, सारे सेशंस को अटेंड करना है स्टूडेंट्स। तो एज यू ऑल नो कि Magnet Brains क्या है, एक ऐसा चैनल है जो प्रोवाइड करता है आपको quality education, high quality education आपको यहाँ पे मिल जाती है। cbse के अलावा जो डिफरेंट स्टेट बोर्ड्स को हम फॉलो करते हैं, that is Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board. One more thing students, इन सब के अलावा जो डिफरेंट आपको चीजें यहाँ पे देखने को मिलने वाली है, आपको यहाँ पे वैदिक मैथ्स का कोर्स, साथ में crash course and spoken English का भी कोर्स आपको यहाँ पे मिल जाता है on Magnet Brains. So that is why you have to support us because we are providing high and quality education.
cbse kindergarten से लेकर class 12 तक आपको सारे कोर्सेज मिल जाते हैं और जो हमारा हिंदी मीडियम चैनल है हम वहाँ पे कवर करते हैं क्लासेस 6 से लेकर class 12 तक। हमें सिर्फ यूट्यूब नहीं, डिफरेंट सोशल मीडिया साइट्स पे भी आपको फॉलो करना है, चाहे वो फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, ट्विटर हो या व्हाट्सएप हो, ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आपसे बिल्कुल ही मिस ना हो। स्टूडेंट्स वन मोर थिंग, हम आपको ऑलरेडी हम पहले ही बता चुके हैं कि आपको कोई भी डाउट आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। आपको कोई भी कंफ्यूजन होता है रिगार्डिंग द क्लासेस, आप हमारे वेबसाइट और हमारे एप्लीकेशन को रिफर कर सकते हो। वहाँ पे हर एक चीज़ बहुत ही ज़्यादा सिस्टमेटिक वे में आपको देखने को मिल जाती है students. It will really help you a lot. So इसको कैसे पढ़ना है, नोट्स बनाने रहेंगे। नोट्स कैसे बनाओगे, प्रॉपर अपने नोट्स बनाने हैं। बोर्ड एग्जामिनेशन है, बिल्कुल भी लाइटली लेना है, अच्छे से पढ़ोगे तो बहुत अच्छे आपको रिजल्ट देखने को मिलने वाले हैं। सो दैट इज वाई आपको बिल्कुल बने रहना है Magnet Brains पर। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं कि भाई डिफरेंट और सेक्टर्स में क्या हमारा एक तरीके से इंपैक्ट देखने को मिला है ब्रिटिश रूल का। सो, उसको भी बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से हम पढ़ने वाले हैं, तो आपको बिल्कुल बने रहना है Magnet Brains पर। Till then students, bye bye, I will see you next video. Keep learning and thank you for watching.